हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अड्डा 24/7 cuet के इस परिवार के अंदर। आप में से बहुत सारे बच्चों का रेगुलरली कमेंट सेक्शन और उसके अलावा मेल के ऊपर एक ही सवाल आ रहा था कि सर ये बहुत कम टाइम बचा हुआ है, इसको कैसे हम लोग मैक्सिमाइज कर लें अपनी स्टडी को और अच्छा स्कोर करके हमारी जो ड्रीम यूनिवर्सिटी है उसके ड्रीम कॉलेज में पहुंच जाए। तो वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, अपने जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सभी को शेयर कर देना है जिससे मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में पता लग जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताएगा कैसे लगी आप सभी को ये वीडियो। उससे पहले मैं छोटी सी चीज आप सभी को बताना चाहूंगा। आप सभी को पता है कि आप लोगों के लिए रिसेंटली प्रतिज्ञा बैच लॉन्च किया गया था और तीन दिन का उसके साथ ऑफर चल रहा था कि भैया आप लोगों को पीवाईपी किट मिलने वाली है। लेकिन बहुत सारे बच्चों का वापस से डिमांड आया कि सर कुछ ऐसा कर दीजिए जिसके द्वारा हम लोगों को चीजें मिल जाए और हम लोग उसको पीवाईपी किट है उसके साथ बैच को भी एनरोल कर लें। तो आप में से बहुत सारे बच्चों की डिमांड के ऊपर यहां पर लॉन्च कर दिया गया है प्रतिज्ञा प्लस बैच। अब इस प्रतिज्ञा प्लस बैच का मतलब क्या हुआ कि सर आप लोगों को प्रतिज्ञा बैच के साथ पीवाईपी किट है, यानी कि हाइब्रिड जो किट है वो आप सभी को प्रोवाइड की जा रही है। बस थोड़ी सी प्राइस यहां पे 100-200 रुपए ज्यादा है, उसको आप लोग यहां पे मैनेज कर पाओगे। तो सबसे पहले क्या करना है, आप लोगों को इसकी प्राइस जानने के लिए क्या करोगे, जैसे ही आप लोग वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो 4199 इसकी प्राइस है, लेकिन इतना आप सभी को बिल्कुल नहीं देना है क्योंकि आपके भाई का कोड है Y485। इसको जैसे ही आप लोग एनरोल करते टाइम लगाओगे वैसे ही ये बैच आप सभी को पड़ने वाला है 3485.17 रुपीज का, यानी कि प्रतिज्ञा प्लस बैच है वो आप सभी का हो जाएगा इतने प्राइस के अंदर। Y485 coupon code है, इसको लगाने के बाद में आप लोग आपके भाई के साथ कनेक्ट हो जाओगे, राइट मेरे भाई। इसके बाद में बात करते हैं सर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, सर कौन-कौन से पॉइंट्स हैं, किस तरीके से आप लोगों को चीजों को कनेक्ट करना है। नंबर वन जो पॉइंट है वो है अंडरस्टैंड द एग्जाम फॉर्मेट। सबसे पहले आप सभी को पता होना चाहिए कि भैया आप लोगों का एग्जाम फॉर्मेट किस तरीके से, कितने क्वेश्चंस पूछे जाने हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस इसके अंदर आएंगे, एमसीक्यूज क्वेश्चंस हैं तो कितने टाइप के क्वेश्चंस इसके अंदर हैं, क्या, क्या कोई केस बेस्ड स्टडी का क्वेश्चन आ रहा है, कितने नंबर आप लोगों को सही करने पर मिलेंगे, कितने नंबर आप लोगों को रॉन्ग करने पर मिलेंगे, ये आप लोगों को जो उसका एग्जाम फॉर्मेट है ना उसके बारे में पता होना चाहिए। तो आज ही आप लोग जाके अपना जो एग्जाम फॉर्मेट है ना उसको देख लीजिए, जिससे आप सभी को थोड़ा आइडिया लग जाए, आपके दिमाग में चीजें आ जाएं, जिससे आप लोग मैक्सिमम स्कोर कर पाएंगे। सेकंड जो चीज है वो आप सभी के लिए है सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि सर जो आपके हाई वेटेज टॉपिक है, देखो आप लोग जब पढ़ रहे हो क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस, उसके बाद में जैसे ही आप लोग cuet के अंदर आएंगे तो आप लोगों को क्या करना है, cuet के पीवाईक्यूज है उनको देख लेना। आप पीवाईक्यूज कहां से, आप लोग अड्डा की जो ऐप है उससे आप लोग पीवाईपी जो किट है उसको आप लोग परचेस कर सकते हो। वैसे तो प्रतिज्ञा के साथ ही मिल रही है, आप लोगों के घर पे मिल जाएगी, आपके घर पे डिलीवर कर दी जाएगी। आपको क्या करना है उसको देखना है और सबसे पहले ये मार्क करना है कि यार कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे सवाल सबसे ज्यादा पूछे गए, यानी कि हाई वेटेज जो टॉपिक्स हैं उनको आप लोगों को आइडेंटिफाई कर लेना। आप जैसे ही आइडेंटिफाई कर लोगे तो आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि सर इन टॉपिक्स को तो मुझे सबसे पहले करना है क्योंकि इनसे सबसे ज्यादा सवाल पूछे गए। और यह हर चीज जगह होता है, चाहे बोर्ड की मैं बात करूं चाहे cuet की बात करूं, हर जगह आप सभी को इसके बारे में थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। यहां से आप लोगों ने आइडेंटिफाई कर लिया, टॉपिक्स को देख लिया, आप क्या करें सर इसके बाद में आप लोगों का काम होता है आप लोगों को अपना एक स्टडी प्लान है उसको क्रिएट करना है।
उसके पीछे का क्यों रीजन है? क्योंकि सर देखो, अगर हम लोग रैंडमली पढ़ने बैठेंगे ना तो नई बात बनेगी। हम लोगों को स्टडी प्लान के अकॉर्डिंग जाना है। अब जैसे प्रतिज्ञा में आप लोग एनरोल करते हो, प्रतिज्ञा प्लस के अंदर, तो आप सभी को क्या मिलेगा बेटा? आप सभी को यहां पे पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर्ड वे में स्टडी प्लान है जिसके द्वारा आप लोगों की क्लासेस चलेंगी। उसके बाद में आप लोगों को घर पे भी उसी तरीके से चीजों को करना है। क्यों? उसके पीछे का रीजन यह है बेटा, जिससे आप लोग अपना स्कोर है उसको मैक्सिमाइज कर पाओगे, क्योंकि सारे सब्जेक्ट्स जो है ना वो इंपॉर्टेंस रखते हैं। अगर आप लोगों के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ की बात करूं तो मैथ अच्छी लगती है, तो फिजिक्स भी उतनी आप लोगों को अच्छी लगनी चाहिए, क्योंकि 200, 200, 200 सबके मार्क्स बराबर हैं और सारी चीजें आप लोगों के लिए क्या है, इक्वली नंबर रखती हैं, जिससे आप लोग जब सिलेक्शन लेने जाओगे उस टाइम पे, तो यानी कि मुझे एक स्टडी प्लान करना है, उसके स्टडी प्लान शेड्यूल करना है, उसके अकॉर्डिंग मुझे क्या करनी है, चीजों को उसके अराउंड ही सारी चीजों को क्लियर करना है। अब यहां पे क्या हुआ, पहले हमने क्या किया, फॉर्मेट समझा, दूसरे में हमने क्या कर लिया, ऐसे आइडेंटिफाई कर लिया टॉपिक्स को, थर्ड मैंने एक प्लान क्रिएट कर लिया। अब क्या, इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है भैया, यहां पे जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं उनके द्वारा अपनी प्रैक्टिस कर लेनी है। अब प्रैक्टिस के लिए क्या है, देखो चीजें आप लोग पढ़ रहे हो, लेकिन आप लोगों को क्या करना है, प्रैक्टिस करते टाइम देखो चीजें आप लोग पढ़ रहे हो, चीजों को आपने कनेक्ट कर लिया, थ्योरी आपने पढ़ ली, तो अब आपको क्या करना है सर, प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस के साथ ही आप लोगों को क्या करना है, पीवाईपी जो क्वेश्चंस है उनको लगाना है। अब उससे क्या होगा कि एक आइडिया लग जाएगा कि सर किस किस तरीके के टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं और क्या मेरी स्टडी है वो सही चल रही है नहीं चल रही है। तो पीवाईपी आप लोगों ने लगा लिया, साथ ही आप लोगों को लगाना है मॉक टेस्ट। अब मॉक टेस्ट से क्या बेनिफिट होगा, देखो यार दो बेनिफिट होते हैं मॉक टेस्ट के। मॉक टेस्ट का पहला जो बेनिफिट है ना वो ये है कि सर हम लोगों को एक एग्जाम कंडीशन मिल जाती है। जैसे एग्जाम के अंदर हम लोग जब बैठते हैं, चीजों को करते हैं, उसी तरीके से यहां पे हम लोग उससे क्या हो जाता है, पहले ही फैमिलियर हो जाते हैं कि सर किस तरीके का एनवायरमेंट है, क्या मैं एक घंटे में चीजों को कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, कितनी मेरी स्पीड है, कितनी मेरी एक्यूरेसी है, कौन सा क्वेश्चंस को मैं रॉन्ग कर रहा हूं, कौन से क्वेश्चंस को मैं राइट कर रहा हूं। तो यानी कि सर मैंने यहां प्रैक्टिस करी, अपने आप को तैयार किया, उसके बाद में मुझे अपने वीक एरियाज का पता लगा, मुझे मेरे स्ट्रॉन्ग एरियाज का पता लगा। वीक एरिया है तो उसको मैंने काम करूंगा, काम करके उसको और स्ट्रॉन्ग करूंगा। अगली बार जब टेस्ट देने बैठूंगा तो वो टॉपिक मेरा सबसे सही होना चाहिए। बस एक चीज याद रख लो, अगर तुमने कोई भी टॉपिक है, फॉर एग्जांपल फिजिक्स में पढ़ रहे हो, कैपेसिटर से क्वेश्चन नहीं बन रहे, तो कैपेसिटर को पता लग गया सर टेस्ट में मेरे से नहीं बना, तो मैं क्या करूंगा, कैपेसिटर को दोबारा पढ़ूंगा। दोबारा पढ़ने के बाद में फिर मैं क्या करूंगा बेटा, फिर यहां पे मैं उसके क्वेश्चंस लगा लिया, सब कुछ तैयार कर लिया, अगली बार जब टेस्ट दूंगा मेरे से वो गलत नहीं होना चाहिए, ये दिमाग में बिठा लीजिएगा। तो ये आप लोगों के लिए है कि सर यहां पे practice with previous CUET question papers and take mock test to simulate exam conditions. This help you familiarise yourself with the exam format, identify weak areas and improve time management skills. तो सारी चीजें आप लोग कर पाएंगे। इसके बाद में है प्रैक्टिस रेगुलरली। भैया देखो, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, इसका और कोई तोड़ नहीं है। हमेशा आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, रेगुलर प्रैक्टिस करनी है, पीवाईक्यूज क्वेश्चंस को लगाना है, प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, सैंपल क्वेश्चंस पेपर्स को लगाना है, जिससे क्या है एग्जाम के साथ आप लोग फैमिलियर हो जाओगे और अपना जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स है ना उसको भी इंप्रूव करोगे, अपने अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। क्योंकि जब आप लोग एक सवाल भी अच्छा कर लेते हो ना तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है, हाँ सर मैं दूसरा सवाल कर सकता हूं, हाँ सर मैं तीसरा सवाल भी कर सकता हूं। तो ये जब तक आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं आएगा ना बेटा, तब तक बात नहीं बनती है। यानी कि हमें प्रैक्टिस करनी है रेगुलरली। साथ ही साथ आप लोग क्या करोगे, माइंड मैप बनाते चलोगे, माइंड मैप या मैं बोलूं शॉर्ट नोट्स बनाते चलोगे, उससे क्या होगा, जब आप लोग रिवीजन करते हो ना तो उस टाइम पे फटाफट फटाफट देख लिया, एक पेज क्या है मैंने खटाक से उसको देख लिया, काम हो गया, और उसके बाद मैं फिर प्रैक्टिस करने लगा। क्योंकि बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं होता है, चाहे फिजिक्स केमिस्ट्री की मैं बात करूं, मैथ की बात करूं, तो ये तो प्रैक्टिस मांगते हैं भाई, प्रैक्टिस मांगते हैं, प्रैक्टिस के बिना कुछ नहीं होता है। थ्योरी आप लोग कर लोगे, 60-40 का रेशियो होता है, 60% थ्योरी आपने कवर कर ली, 60% नंबर यानी कि 120 तक आप पहुंच गए। बाकी 80 नंबर भी तो इंपॉर्टेंट है भाई, 80 नंबर भी तो है, 40% जो आपका है वो भी तो इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। तो इसलिए आप लोगों को उस पर काम करने की जरूरत पड़ेगी। तो ये आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है रेगुलरली, प्रैक्टिस में कोई कटौती नहीं करनी है भैया। 50-55 दिन आप लोगों ने अगर मेहनत कर ली ना, मैं ये कहता हूं जिन्होंने पूरी साल से शुरुआत की है ना उनसे भी आगे निकल जाओगे। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं वो लोग भी थोड़ा सा सोचते हैं कि यार अब तो थोड़ा सा चिल मार लेते हैं, थोड़ा अपने आप की स्पीड को कम कर लेते हैं, बट आपको बिल्कुल नहीं करना है, राइट है। इसके बाद में क्या होता है, आप लोग कोई चीज पढ़ रहे हो, पढ़ते टाइम आप लोगों को ब्रेक्स लेना है। ऐसे मान लीजिए एक घंटा पढ़ा, एक घंटे में आप लोग क्या करोगे भैया 45 मिनट मुझे पढ़ना है और 10 से 15 मिनट का मुझे ब्रेक लेना है, जिससे क्या है आपका माइंड जो है ना वापस एक्टिव रहेगा। ऐसा नहीं है कि सर रेगुलरली पढ़े जा रहे हैं तो आप लोगों की समझने की क्षमता है ना बेटा वो उतनी ही डाउन होती रहती है। तो इसलिए आप लोगों को ब्रेक्स लेते हुए चीजों को पढ़ना है कि मान लीजिए मैंने पांच मिनट का ब्रेक ले लिया, पांच मिनट के ब्रेक के मैं मैंने थोड़ा सा इधर उधर मूव कर लिया, वापस आके फिर बैठ गया, तो इससे क्या होगा दिमाग एक्टिव रहेगा, दिमाग उस जगह से थोड़ा सा हटके थोड़ा सा रिलैक्स महसूस करेगा। तो ये आप लोगों को ब्रेक्स लेते हुए चीजों को करनी है, राइट, क्लियर है? क्योंकि आप लोग देखोगे तो लाइव क्लासेस जो हमारी चलती है ना उसकी वजह से पांच सात मिनट का ब्रेक होता ही होता है। क्योंकि या तो देखो या जैसे मेरी क्लास होती है अब वो एक बजे तक होती है, लेकिन मैं बारह पचपन पे छोड़ देता हूं। उसके पीछे का रीजन क्या होता है, क्योंकि पांच मिनट आप लोगों को रिलैक्स का टाइम मिल जाए, एक बजे से जो दूसरी क्लास है उसका काम आप लोग कर पाए। देन आप लोगों का क्या होता है, बोला सर रिवाइज करना है, रिव्यू करना है और रेगुलरली उसको क्या करना है, वापस रिवीजन करते रहना है। तो ये चीज आपके दिमाग में होनी चाहिए, बिना रिवीजन के कुछ नहीं होगा भाई। रिवीजन करना बहुत जरूरी है और अपने आप को जो ये डिस्ट्रैक्शंस होते हैं ना उनसे बचा के रखना है। ऐसा नहीं कि सर अभी नोटिफिकेशन आ गया व्हाट्सएप पे और व्हाट्सएप पे लग गए, टेलीग्राम पे आ गया, इंस्टाग्राम पे आ गया तो इंस्टाग्राम पे लग गया, ये चीज बिल्कुल भी नहीं करनी है। अभी भाई अपने आप को एक जगह कांस्टेंट रखना है, अपने आप को एक जगह रखना है, जिससे क्या हो मेरा भाई सिलेक्शन आप सभी का हो पाए। बिना सिलेक्शन के कुछ नहीं है, ये चीज दिमाग में बिठा लो। सिलेक्शन के लिए रिक्वायर्ड वो है, वो यही है कि यार मुझे लग के मेहनत करनी है। तो ये सारे पॉइंट्स मैंने बेसिकली आप सभी के लिए रखे हैं, जिनको आप लोग अगर इंप्लीमेंट करते हो बेटा तो कम टाइम के अंदर ज्यादा चीजों को आप लोग पढ़ पाओगे, चीजों को अच्छे से कर पाओगे, राइट भाई। और इसके अलावा मैंने आप सभी को बता दिया वन स्टॉप सोल्यूशन है, जिसके अंदर कम टाइम के अंदर ज्यादा चीजों को आप लोग कर पाओगे। प्रतिज्ञा बैच की जो पीवाईपी किट के साथ था वो ऑफर खत्म हो गया, लेकिन अब आप लोगों के लिए प्रतिज्ञा प्लस है उसको लॉन्च कर दिया है। आप लोगों को ये जो कूपन कोड है वाई फोर एट फाइव जो आपके भाई का कोड है, इसको आप लोगों को लगाना है। फोर वन डबल नाइन की इसकी प्राइस है, उतना आपको पे नहीं करना है। जैसे ही कूपन कोड लगाओगे three four eight five dot one seven का आपको ये हो जाएगा, यानी कि सर लगभग चार सौ रुपए एक्स्ट्रा है ये प्रतिज्ञा बैच से, जिसके अंदर पीवाईपी किट आप सभी को मिल रही है और हाइब्रिड मोड पे आप लोगों के घर पे प्रोवाइड करा दी जाएगी 80 ओएमआर शीट के साथ, जिनको आप लोग अच्छे से करके अपनी प्रैक्टिस करके अपने सिलेक्शन की तरफ आगे बढ़ पाओगे। याद रखिएगा Y485 कूपन कोड आप सभी को लगाना है। अब कैसे इसके अंदर एनरोल करना है वो मैं आप सभी को एक मिनट में बता देता हूं। एनरोल करने के लिए क्या चीज करनी है भैया, देखो एनरोल करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है बेटा, गूगल पे जाना है। जैसे ही मेरे वीरा गूगल पे जाएंगे, अड्डा 24/7 सर्च करना है, पहले लिंक के ऊपर जाना है। पहले लिंक पे जैसे ही जाओगे ऑल कोर्सेज के ऊपर जाना है। ऑल कोर्सेज पे जाओगे तो यूजी एंड पीजी पे जाना है। उसके बाद में यूजी पे क्लिक करना है। अगर इंग्लिश मीडियम या बाइलिंगुअल पढ़ना चाहते हो, हिंदी मीडियम के लिए हिंदी मीडियम पे जाना है। अब यहां पे देखो साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, जिस भी स्ट्रीम के उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना। फॉर एग्जांपल साइंस के हैं तो साइंस पे, आर्ट्स के हैं तो आर्ट्स के, कॉमर्स के हैं तो कॉमर्स के, सबका प्रोसीजर सेम है। यहां पे आप लोग आओगे, देखो बेटा आप लोगों के लिए प्रतिज्ञा बैच है वो है, लेकिन सर अब यहां पे आपको पीवाईपी किट है वो नहीं मिल रही इसके साथ। तो आप लोगों को क्या करना है, ये रहा देखो Pratigya plus science batch with PYP hybrid kit, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो यहां पे देखो बाय नाउ पे जाना है, यहां पे एंटर कूपन कोड लगाना है, वो क्या है Y485। ये Y485 जैसे ही मेरे वीरा लगाओगे, देखो ये रही प्राइस कितनी है बेटा Y485। जैसे ही कूपन कोड आप लोगों ने लगाया मेरे भैया, तो आप सभी को देखो 3485.17 का ही आप लोगों को मिलने वाला है, जिसके अंदर आप लोगों को लाइव क्लासेस हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, आप लोगों के लिए पीवाईपी किट है जो आपके घर पे डिलीवर की जाएगी, वो सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूडेड है। और खजाना बैच आप सभी को मिल रहा है जो रिकॉर्डेड बैच है, जिसके अंदर आप लोगों को क्लासेस भी मिलेंगी। तो उससे पहले आप लोग अपनी तैयारी है उसको जबरदस्त तरीके से कर पाओगे। तो याद रखिएगा कूपन कोड Y485 लगा के एनरोल कर लेना है। 3485.17 का है, जाके इसका फायदा उठा लीजिए, क्योंकि आप लोगों का बैच है 23 तारीख से स्टार्ट होने वाला है, जहां पे आप लोग क्लासेस को कर पाओगे। 23 से पहले जो दिन है उनके अंदर जो रिकॉर्डेड सेशंस हैं, हमारा जो खजाना का पार्ट है उसको आप लोग देख लीजिए और अपना कॉन्फिडेंस है उसको इंक्रीज कर लीजिए। So thank you so much and bye bye to all, God bless you. मिलते हैं इस प्रकार के और सेशंस में अड्डा 24/7 CUET के इस परिवार के अंदर। Thank you and bye bye to all.